अम नमो भगवते वासु देवाई नमा ओम नमो भगवते वासु देवाई नमा हे परमपूश श्री स्वामी जी महराज आख इस सबा में हमारे सम्मुख विराजमान है हे गुरुदेव आपने कहा है कि अपने आपको अर्जुन मानकर इसके सरसार को समझने का प्रियतन करना अधिक समय लगाना हे गुरुदेव आपने हमारी बाजु ठाम रखी है अब हमारा जो अग्यान है और सत ग्यान है अग्यान का हरन और सत के ग्यान को आप स्विम हमारे भीतर बसाने के लिए हमारे भावों को अच्छे से जानते हुए सत पत क्या है ये मार्ग दिखा रहे है हम आपको अपने अंग संग विराजमान जानते हुए हे गुरुदेव आपको कोटी कोटी नमन करते हैं आपको धन्वाद करते हैं कि ये सर्वत्तम ग्यान हमें आप समझाने में पूरन तैप्रियतन कर रहे हैं आप क्रिपा करें जैसा आप चाहते हैं इस ग्यान को हम समझें हे गुरुदेव आपको बार बार नमस्कार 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 हे इश्ट देव शरी राम आपकी प्राप्ती के लिए आपके धाम तक पहुँचने में ये जो पाठ ये धरम और धरम अनुसाद कृत हे भगवन आपने कृपा करना ये हम पूरंत है समझें और आपके धाम की प्राप्ती हो आपको बार बार नमस्कार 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 हे भगवान शिरी कृष्ण चंदर जी महराज आप स्वेम ब्रम इस धर्ती पर आए अवतार धारन किया शलोक बिन काया ब्रम कैसे बोले ब्रम बोले काया के ओले हे भगवान शिरी कृष्ण चंदर जी महराज आप स्वेम हम सब का उद्दार करने के लिए इस धर्ती पर आए हम आपकी चरन शरन में है आप अपने धाम तक ले जाने में हम सब को मार्ग दिखा रहे है कृपा करें आपके अत्रिक्त और इस धाम तक पहुँचाने में गुरु देव सहायक हुए और आप ने ही मार्ग दिया हमारा पत्परदर्शन गुरु देव ने किया हम आपकी इस वानी को दिड़ता से अपने भीतर बसालेवे ऐसी आप कृपा करें यह पाठ हे भगवन बहुत महत्तपूरन है बस यही से अग्यान अरंब होता है और आगे बढ़ता चला जा रहा है हम इसको समझना चाहते है आप कृपा करें यह अरजुन मैं हूँ मेरे प्रशन आप से है आप कृपा करें आपको बार बार नमस्कार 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 झाल झाल